नमस्कार दोस्तों, ये है हमारा YouTube चैनल दीपावली और आज हम आपको कुछ हटकर एक ऐसा वीडियो दिखाने जा रहे हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद आपको स्क्रीन पर बेल बटन दिखाई देगा। आप उस बेल बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगी। आप यहाँ पर ओके कर देंगे तो आने वाली सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको यूट्यूब पे आ जाया करेंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Pomegranate यानी अनार के बेनिफिट्स या फायदे और उसके होने वाले नुकसान कुछ इस प्रकार से हैं। अनार एक ऐसा फल है जिसमें बहुमूल्य गुण हैं जो एक तीर कई निशाने लगाता है। ऐसा कहा जाता है कि रोज़ाना हमको पाँच से तीन फलों का सेवन करना चाहिए। फल शरीर के अंगों को सुचारू बनाते हैं, शरीर में विटामिन की मात्रा बनाए रखते हैं। अनार का फल कई गुणों से युक्त है, जैसे ellagic acid, antioxidant, poly unsaturated fatty acid, omega five, calcium, phosphorus, potassium, folic acid, vitamin A C E, riboflavin, thiamine, iron. उसमें पाए जाने वाले तत्वों के बारे में जानने के बाद आप स्वतः ही जान जाएंगे कि इस अनार में कितने सारे गुण हैं और ये मानव शरीर को किस तरह दुरुस्त रखता है। आइए जानें इस गुणकारी फल के क्या क्या लाभ हैं और ये किस समय किस बीमारी में रोगियों के लिए उपयुक्त है। ये जानने के बाद आपकी कई परेशानियां खत्म हो जाएंगी। अनार कई गुणों का मालिक है। इसका सेवन से आपको रोगों से निजात मिलेगी। रक्त बढ़ाने में अनार है सहायक। खून के स्तर बढ़ाने के लिए डॉक्टर सबसे पहले अनार खाने के लिए कहते हैं। अनार के बीज शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। इससे रक्त बनता है। एनीमिक मरीज के लिए अनार बहुत ज़रूरी है। रक्त के शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। अनार जूस यानी कि Pomegranate जूस, ये फ्रुक्टोज होता है जिससे रक्त का शुगर लेवल नहीं बढ़ता। अन्य फ्रूट और जूस मधुमेह के रोगियों को कम खाने की सलाह दी जाती है, लेकिन वे अनार का सेवन कर सकते हैं। अनार का रस रक्त के दबाव को बनाए रखता है, जिससे ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहता है। ये दिल के मरीज को बहुत अधिक लाभ देता है। रक्त वाहिकाओं की सूजन कम करता है। ये एक प्राकृतिक एस्पिरिन की तरह काम करता है। अनार खून को पतला करता है, रक्त को जमने नहीं देता।
अनार का रस कैंसर के खतरों को कम कर देता है। अनार शरीर में उपस्थित विषैले पदार्थों को शरीर से बाहर निकालता है। इस तरह कैंसर जैसी घातक बीमारियों को बढ़ने से रोकता है। इसमें प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, डब्ल्यूबीसी को मजबूत करता है। इस तरह अनार इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और रोगियों की रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इस तरह अनार के रोजाना सेवन से कैंसर पीड़ित अपनी बीमारी को बढ़ने से रोकते हैं। ये ब्रेस्ट कैंसर में भी अधिक उपयोगी फल है। अनार का रस पाचन तंत्र को सुधारता है, यानी डाइजेशन सिस्टम को ठीक रखता है। पेट, लिवर और हृदय की गतिविधि को दुरुस्त रखने में अनार सहायक फल है। इससे भूख बढ़ती है और प्यास कम लगती है, इसलिए इसे गर्मी में बहुत फायदेमंद समझा जाता है। इससे यूरिन संबंधी परेशानी ठीक होती है। ये यूरिन के बहाव को सरल करता है। अनार में बहुत अधिक फाइबर होता है, जो घुलनशील एवं अघुलनशील दोनों ही तरह के हैं, जिससे पाचन तंत्र यानी डाइजेशन सिस्टम अच्छा रहता है और इसी गुण के कारण वजन कम करने में सहायक फल माना गया है, क्योंकि इसमें सैचुरेटेड एसिड होता है और कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। गर्भवती महिलाएं यानी कि प्रेग्नेंट लेडीज के लिए अनार बहुत फायदेमंद है। अनार गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत लाभकारी फल है। अनार में विटामिन और मिनरल के साथ फ्लोरिक एसिड पाया जाता है, जो कि भ्रूण के लिए एक अच्छा भोजन है। ये भ्रूण को सुरक्षा देता है, साथ ही ब्लड फ्लो को नियंत्रित करता है। अनार में पोटेशियम की मात्रा होती है, जो महिलाओं में होने वाले पैर के दर्द से उन्हें राहत देती है। अगर गर्भवती महिलाएं अनार या अनार के रस का नियमित सेवन करती हैं तो प्री मैच्योर डिलीवरी का खतरा कम होता है और बच्चे का वजन भी सामान्य होता है। अनार में एंटी एजिंग तत्व है, जो सारी स्किन्स के लिए, जो सारी त्वचाओं के लिए फायदेमंद है। अनार का रस त्वचा के लिए बहुत हितकारी होता है। इससे चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती, लेकिन इसका रोजाना इस्तेमाल ही ऐसे प्रभाव देता है। ये चेहरों के दाग धब्बे और डार्क सर्कल्स से भी बचाता है। अनार का रस सभी तरह की त्वचा के लिए फायदेमंद है। ये सूखी त्वचा को अंतरिम नमी देता है, जिससे चेहरे में निखार आता है। ये तेली त्वचा के लिए भी फायदेमंद है। ये पिंपल से राहत दिलाता है। ये सीबम के उत्पादन को नियंत्रित करता है। अनार हृदय के लिए भी बहुत फायदेमंद फल है।
अनार शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है, खास तौर पर हृदय के लिए। ये धमनियों को सुचारू रखने में सहायक है, उस पर आने वाली सूजन को कम करता है, रक्त प्रवाह को नियंत्रित करता है, साथ ही खून के थक्के जमने से भी रोकता है। ये सभी हृदय रोगियों के लिए बहुत ज़रूरी है। ये शरीर के कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित करता है, हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को लाभकारी कोलेस्ट्रॉल से बदल देता है। इस तरह ये हृदय की रोगियों के लिए रामबाण है। अनार के सेवन से प्रतिरोधी क्षमता बढ़ती है, यानी कि इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है अनार। अनार में वायरस और बैक्टीरिया से लड़ने का गुण पाया जाता है, जिससे इम्यूनिटी बढ़ती है। ये मुंह में पाए जाने वाले रोग गुणों को, जिससे कैविटी पनपती है, उसको भी खत्म करता है। अनार एक ऐसा फल है जो एचआईवी संक्रमण को रोकता है। इस तरह अनार इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। किसी भी फल के अगर गुण हैं तो अवगुण भी हैं, वैसे ही अनार के भी अवगुण हैं। इन्हें अवगुण नहीं कह सकते, लेकिन कुछ विशेष लक्षणों के चलते इसका सेवन करना हानिकारक हो सकता है। जिन लोगों को किसी भी तरह की एलर्जी है, अनार का सेवन उस एलर्जी को बढ़ा सकता है। अनार का रस इन्फ्लुएंजा खांसी से पीड़ित व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। अनार ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। अगर इसके सेवन के साथ मेडिसिन भी ली जाए तो इफेक्ट गलत हो सकता है, क्योंकि ब्लड प्रेशर पर फल और मेडिसिन दोनों अपना प्रभाव छोड़ेंगे। कुछ बीमारियों में ली जाने वाली मेडिसिन के साथ अनार को लेने से उसके नुकसान सामने आते हैं। एक अनार या उसका जूस किसी भी व्यक्ति के लिए पर्याप्त होता है और इसका नियमित सेवन जीवन में कई बदलाव कर सकता है। अनार के फायदे जानने के बाद आप ज़रूर इसे खाना पसंद करेंगे। वैसे भी इसका स्वाद सभी को पसंद है। इसके लाभ जानने के बाद क्या अब आप इसका सेवन करेंगे और क्या आप इसके अन्य फायदे या नुकसान जानते हैं जो हमने नहीं बताए हैं आपको, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल दीपावली को सब्सक्राइब करना ना भूलें।